आप सबी के सामने हैं फाइस सो वॉर्ट का बहुत ही पावरफुल बहुत दमदार अंपलीफायर फ्रेंट्स यह अंपलीफायर मैंने ऊडर पर तयार किया है जिनके लिए तयार है उनका नाम बताऊंगा और साथ ही मैं आप सब्सक्राइब करें तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं यह एंप्लिफायर टोटल 2200 वाट का है यह थ्री चैनल एंप्लिफायर है इसमें दो टॉप और दो बेस आप चला सकते हैं बहुत ही बढ़िया इसमें आपको आसम क्वालिटी मिलेगी तो फ्रेंट्स यह एंप्लिफायर जो मैंने त्य चलते हैं एंप्लिफायर के अंदर इंटर्नल मैंने क्या क्या पार्ड यूज किये हैं कौन से बोर्ड यूज किये हैं मैं सारी डिटेल आपको बताता हूं तो फ्रेंट्स जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं यह हमारा टूटल जो एंप्लिफायर है 200 वाट का है 3 चैनल तो इसमें जो हमारे दो चैनल है टॉप के लिए वह 500 वाट प्लस 500 वाट है यह दो चैनल है तो आप देख सकते हैं यह हमारा एक 500 वाट दूसरा 500 वाट हमने एक ही हीट सिंग में इस चैनल को बनाया हुआ है काफी लंबी हीट सिंग है यह 13.5 इंच की हीट सिंग है इसमें ह 500W प्लस 500W और दोनों चैनल के लिए अलग-अलग ड्राइबर यूज किया है आप देख सकते हैं यह 1000W का ड्राइबर यह लगा हुआ है दूसरा 1000W का ड्राइबर यह लगा है दोनों ही ड्राइबर में प्रोटेक्शन वगारा सारी चीजे इनबिल्ड है ठीक है फ्रेंड़ और आप देख सकते हैं यहां पर जो 5 प्याइबर ट्रांजिस्टर हमारा एक चैनल 5 प्याइबर ट्रांजिस्टर हमारा दूसरा चैनल और इसके लिए जो हमने फ्रेंड्स पावर सप्लाई यूज की है यहां पर देखिए 4 कैपस्टर की पावर सप्लाई यूज की है जिसमें कैपस्टर वैल्यू है 10,000 UF 100 वल्ट के 4 कैपस्टर की पावर सप्लाई इसमें लगी हुई है और इसको आपरेट करने के लिए हमने जो ट्रांस्फार्मर से आउट्पुट ली है वो ली है 55,055 की आ दी डावल आइसि में तो यह प्रिय्म हमने यह टॉप के लीए यूज किया है जो कि हमारा 500 प्लस 500 है इसमें थीन मिलते है लो मिढ हाई और यह वोल्यूम तो यह दोनों चैनल का लो मिढ हाई और वोल्यूम है ठीक है सरー और अभी चलते हैं बात करते हैं जो हमारा सबूफ चैनल है यह टोटल 1200 वाट का है इसमें देखिए 10 पेयर ट्रांजिस्टर यूज किये गया है आप काउंट भी कर सकते हैं 10 पेयर लगे हुए है और इसमें हमने जो ऊपर से ड्राइबर लगाया हुआ है यह तीन हेदर वाट का ड्राइबर है बहुत ही बढ़िया क्वाल्टी ह इसमें भी देखिए रिले प्रोटेक्शन लगा हुआ है ठीक है फ्रेंट्स तो हमने इस चैनल को चलाने के लिए भी यहाँ पर फोर कैप्स्टर की पावर सप्लाई लगा हुई है और इसमें देखिए इनबिल्ड पावर सप्लाई या भी है जैसे 12 वोल्ट, 18 वोल्ट, 5 सप्लाईया है और फ्रेंट्स अबसे अची बात है कि इस एम्प्लिफायर को आप ब्लूटूस से भी ऑपरेट कर सकते हैं हमने यहां पर इसमें ब्लूटूथ भी दिया हुआ है ठीक है फ्रेंट्स तो यहां पर देखिए आपकी यह दो टोन वर्क करेंगे बाकी के यह दो अगर आपको Bluetooth नहीं चलाना है तो आप इधर कर देंगे तो Bluetooth आपका बंद हो जाएगा और इस साइट कर देंगे तो आपका Bluetooth चालू हो जाएगा अगर आप इसको Mixer से ओरेट करना चाहते हैं तो बैक साइड में Mixer के लिए Connection दिएगे हैं तो आप इसको Mixer से भी Connect कर सकते हैं तो friends मैं इसका back look आपको दिखा देता हूं उससे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंट में देखिए यहां पर देखिए बहुत ही बढ़ी है क्वालिटी के ऐलमोनियम के handle हैं जिनकी grip बहुत अच्छी होती है दोनों साइड में ऐलमोनियम के handle दिये हुए है friends यहां पर हमें मिल है music level indicator light मिल जाती है जो कि हमारी music पर work करती है जितना आप volume रखते हैं उसके recording यह up and down होती है तो friends यहां पर आप देखिए तीन LED जो हमारी एक है amp on, fault और power on और यह second channel हमारा power on, fault, amp on यह सारी LED का display आपको यहां पर मिलेगा तो जो भी problem है आपको यहां show करेगी अभी जब मैं आपको amplifier on करके दिखाऊंगा तो यह देखिएगा सारी LED वर्क कैसे करती है मैं सारी चीज़े आपको detail में बताऊंगा ठीक है अभी चलते हैं इसके back look में back में आपको मैं दिखा देता हूं कौन-कौन से आपको connection किस तरह से करने होते हैं यह है इस amplifier का back look यहां पर देखिए जो left right हमारे speaker है तो वो आप यहां से connect कर सकते हैं यह बनाना terminals जो दिये हुए है इनमें आप left right speaker लगा सकते हैं ठीक है फ्रेंस दोनों चनल के अलग अलग है और जो इस speaker on socket देख रहे हैं तो यहां पर आप subwoofer के लिए आप speaker on से connect कर सकते हैं यह आपका mixer input हो गया और यह output system हो quality में अभी आपको जब amplifier on करूंगा आप देखेगा बहुत ही बढ़ी है quality है और देखिए back में support के लिए यहां पर भी देखिए handle लगे हुए है जिससे कि अगर आप amplifier को खड़ा करके रखते हैं तो आपका जो सारा load है इस पर आएगा कोई भी terminal वगएरा जो है वो touch नहीं हो ठीक है friends तो अभी चलते हैं amplifier की testing part की तरफ और इसकी proper testing में आपको दिखाता हूं अभी testing से पहले में हम बात कर लेते हैं कि इसमें हमें कितना load कितने ohm पे आपको मिलेगा तो friends जैसे कि हमारा ये 500 प्लस 500 watt का जो हमारा channel है ये आपको 8 ohm पे 500 प्लस 500 watt output देगा आप इसको ठीक है friends और जैसे कि subwoofer board है हमारा ये भी हमारा 8 ohms पे work करेगा 8 ohms पे आपको 1200 watt की output देगा अगर आप इसको 4 ohms पे चलाते हैं तो 1300-1400 watt तक का output आप इस पे चला सकते हैं बहुत ही बढ़ियां आपको इस पे quality मिलेगी ये subwoofer वाला board है ये हमारा 60-060 से operate हो रहा है इस transformer से ह हमने output ली है 60-060 की 20 ampere की output ली है इस board के लिए क्योंकि ये वाला board हमारा जो है वो काफी powerful board होता है तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़ियां quality की हीट सिंग लगी है और 10 pair के transistor लगी है output बहुत ही दमदार होता है इसका driver आप देख सकते हैं कितना बढ़ा driver है ये total 3000 watt का driver है ठीक है फ्रेंड्स तो देखिए transformer की quality बहुत ही बढ़ियां है pure copper में बहुत ही अच्छी quality का transformer size आप देख सकते हैं 6-7-6 inch की लंबाई है transformer की और जो इसकी height है वो approximately 4.5 inch की इसकी height है आपको ये pure copper में transformer मिलेगा बहुत ही बढ़ियां quality का transformer है जिससे कि आपको output बहुत अच्छी की मिलती है ठीक है फ्रेंड्स तो अभी चलते हैं इसमें मैं सारे connection कर लेता हूं और फिर प्रॉपर आपको इसकी testing दिखाता हूं Amplifier में मैंने सभी connection कर लिया है अभी आपके सामने मैं set on करता हूं और आप देखेगा किस तरह से light on होती है देखेगा देखेगा मैं set on कर रहा हूं देखे पहले view light on हुई और देखे दोनों red light जल रही है इसके बाद देखे green and then green ये तीन green light आपकी on हो गई यानि 3 channel आपके on हो चुके है ठीक है friends हमारी जो ये बची है Ampon की जैसे ही हम music चलाएंगे तो उसके recording ये on होगी अब यू फ्रेंड इसमें मैं आपको सबूफर की टेस्टिंग कराता हूं देखिए मैं music volume बंद कर देता हूं और ये देखे सबूफर कर दो झाल कि अफिक यूब की वीडियो को पसंद आएक इंगर वीडियो पसंद आएक Anytime you लक करिए घबर चनल को ॽैस्ट टाइम है तो पलीज चनल को सबस्क्राइप करिए गा मिलता हूँ नेक्स वीटियो में बाए एंट चेक्र दोस्तों वंदे मातरा है